Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज हम देखने वाले हैं iit kanpur में एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का प्लेसमेंट का रिकॉर्ड, ठीक है। तो जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ वो डाटा एक आरटीआई के थ्रू मुझे पता चला है, ठीक है। तो जो सस्टेनेबल एनर्जी डिपार्टमेंट है ना, वो एक टाइप का इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांच है जिसमें एफिलिएटेड ब्रांच के लोग mtech परस्यू कर सकते हैं। एंड तो आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ कि ये दिख रहा है डिपार्टमेंट में आपको ये दिख रहा है सस्टेनेबल एनर्जी इंजीनियरिंग, राइट। तो आप अगर इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसा एक इंटरफेस दिख रहा है सस्टेनेबल एनर्जी का। तो मैं आपको इस डिपार्टमेंट का प्लेसमेंट रिकॉर्ड दिखाने वाला हूँ। बट उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन mtech से रिलेटेड, एडमिशन से रिलेटेड, प्लेसमेंट से रिलेटेड कोई भी डाटा आपको चाहिए तो इस चैनल के साथ जुड़ जाइए। जितना पॉसिबल हो सकता है मैं आपके साथ सभी डाटा you know share करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो अब हम देखते हैं प्लेसमेंट में कि क्या पता चला है आरटीआई के थ्रू, ठीक है। अगर पॉइंट वन को हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है, please find below the requested placement data of MTech in sustainable energy for year 2022-23, right. तो आपको यहाँ पे दिख रहा है, इसको मैंने हाईलाइट कर दिया कि जो एवरेज पैकेज था वो नियरली अराउंड 12.55 लाख के है, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने बहुत ही ज़्यादा डिटेल में नहीं दिया हुआ, बट बहुत सारे ऐसे iit होते हैं जो कि प्लेसमेंट रिकॉर्ड कम्प्लीटली दे देते हैं। मेरे पास कुछ और भी प्लेसमेंट के डाटा हैं जो मैं आपको अपकमिंग वीडियो में शो करने वाला हूँ। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि इसने कानपुर ने बहुत ही ज़्यादा रिवीलिंग डाटा नहीं दिया, यहाँ पे जस्ट एवरेज पैकेज बता दिया है और नंबर ऑफ स्टूडेंट प्लेस। तो जनरली आपको पता है कि एनर्जी साइंस में 20 स्टूडेंट का इंटेक रहा होगा, तो उसमें से 15 स्टूडेंट प्लेस्ड हैं एंड जो उनका एवरेज पैकेज आपको दिख रहा है 12.55 लाख, राइट। और उसने एक और क्वेश्चन पूछा हुआ कि कौन-कौन सी कंपनी विजिट की है जो रिन्यूएबल एनर्जी प्लेसमेंट से रिलेटेड, तो उसके लिए उन्होंने एक आंसर दिया है नोट के फॉर्म में कि since this company do not come under the ambit of public authority, ठीक है, तो उससे रिलेटेड हम डाटा रिवील नहीं कर सकते या डाटा अवेलेबल नहीं है। लेकिन जैसा मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको एक और कंपनी का जैसे दिखाया था प्लेसमेंट करता था, तो उसमें कंपनी का you know detail भी मेंशन था। तो इसमें IIT टू iit डिपेंड करता है, कोई कंप्लीट डाटा दे देता है, कंप्लीट नहीं देता है। तो I hope कि जो भी स्टूडेंट एनर्जी इंजीनियरिंग से रिलेटेड iit में एडमिशन लेना चाहते हो और वो प्लेसमेंट से रिलेटेड डाटा देखना चाहते हैं तो उनके लिए वीडियो डेफिनेटली हेल्पफुल रहा होगा। So thank you so much.